Very good evening to all of you. सभी का वार्म वेलकम है Yet Your English Tutor पे। आज सुबह का The Hindu का फर्स्ट Editorial पढ़ने वाले हैं, Wrong Solution इसका टाइटल है। ये आर्टिकल लिखा हुआ है कैसे कुछ स्टेट्स इंडिया की प्राइवेट सेक्टर में भी एम्प्लॉयमेंट पे यानी कि नौकरियों पे रिजर्वेशन को लागू कर रही हैं और कैसे ये लॉ सुप्रीम कोर्ट की स्क्रूटनी के आगे टिक नहीं पाएंगे। शुरू कर लेते हैं। ये आपका आज का क्विज है। अब अगला आधा पौना घंटा क्लास पे इन्वेस्ट करेंगे, ढंग से चीज़ों को सीखेंगे और जो भी सीखा है उस पर ग्रामर, कॉम्प्रिहेंशन और वोकेबलरी के क्वेश्चंस आपके सामने हैं। क्लास के लास्ट में इनका सोल्यूशन मैं आपको करवा दूंगा। चलिए शुरू करते हैं। आइए कुछ नया सीखते हैं। चलिए, अगर किसी Exam के आप एस्पायरेंट हैं तो ज़रूर से अपनी ऐप को डाउनलोड करें, Yet Your English Tutor को प्ले स्टोर पे अवेलेबल है। कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट में इसका लिंक भी मैंने डाल दिया है। एप्लीकेशन पे मिलेंगे आपको क्वालिटी कोर्सेज बहुत ही अफोर्डेबल प्राइसेस में, जैसे बेसिक से एडवांस्ड English राइटिंग स्किल्स का कोर्स 60 आवर्स में लिखना सीखोगे आप बिल्कुल बेसिक से किसी भी Exam के लिए। जरूर से फ़ायदा उठाएं। बैंकिंग का कॉम्बो अवेलेबल है, 150 घंटे का इसमें कंटेंट मिलता है आपको प्रीलिम्स और मेंस का तैयारी के लिए। छोटे छोटे पॉकेट कोर्सेज भी हैं 50-50 60-60 रुपए के, उनका भी फ़ायदा ऐप के ऊपर आप ले सकते हैं। कोई भी क्वेरी हो रिलेटिंग टू ऐप, ये नंबर है, इस पर WhatsApp करें, आपको रिप्लाई मिल जाएगा। चलिए, कह रहे Wrong Solution. देखिए सोल्यूशन क्या होता है? किसी चीज़ का समाधान, और रॉन्ग का मतलब होता है गलत। कह रहे गलत सोल्यूशन लेके आए हो, गलत समाधान किया है आपने इस समस्या का। और प्रॉब्लम क्या है, समस्या क्या है? On urban rural divide and reservation. बात की जा रही है इस समस्या की अर्बन और रूरल के बीच के डिवाइड की। डिवाइड का मतलब होता है खाई, कैज़म, डिफरेंस, गैप, और अर्बन रूरल का मतलब है शहरी और ग्रामीण। तो शहरी और ग्रामीण इलाकों, शहरी और ग्रामीण लोगों में जो खाइयाँ हैं, उनकी इनकम में, उनके लाइफस्टाइल में, इस समस्या का आपने सोल्यूशन क्या निकाला है? आपने निकाल दिया है रिजर्वेशन यानी कि आरक्षण। तो कह रहा है इस समस्या का ये सोल्यूशन रिजर्वेशन एक Wrong Solution है, गलत सोल्यूशन है। आ गया समझ में? चलो, डिवाइड मतलब खाई, इसको कैज़म, डिफरेंस या गैप बोलते हैं। टाइटल पैराग्राफ से देखेंगे इस पूरे आर्टिकल के ये कहना क्या चाह रहा है। कह रहा है India must address disparities between urban and rural areas and not use reservation as a panacea. कह रहा है भारत को एड्रेस करना चाहिए। देखिए एड्रेस का मतलब होता है आपका पता है ना, कहाँ पर रहते हो, लेकिन एड्रेस वर्ब फॉर्म में बताता है किसी चीज़ का सोल्यूशन लाना, किसी चीज़ को संबोधित करना, है ना। कह रहा है इंडिया को संबोधित करना ही चाहिए, सोल्यूशन लाना ही चाहिए सारी इनइक्वालिटीज़ का, डिस्पैरिटीज़ का, असमानताओं का, जो है अर्बन और रूरल एरियाज़ के बीच में, जो है शहरी और ग्रामीण इलाकों के बीच में। और इंडिया को नहीं यूज़ करना चाहिए, must not use, must not use reservation को, आरक्षण को एक पनिशिया के तौर पे, एक रामबाण इलाज के तौर पे।
आ गया समझ में? तो अर्बन रूरल में बहुत सारी परेशानियां हैं। अर्बन में लोगों के पास पैसा है, रूरल में बिल्कुल पैसा नहीं है, है ना। तो ये परेशानियां जो है ना, ये सारी डिसिमिलरिटीज जो हैं, जो डिस्पैरिटीज़ हैं, इनको एड्रेस करने के लिए रिजर्वेशन को रामबाण नहीं बना लेना है भारत को। इंडिया की दो वर्ब्स हैं, सब्जेक्ट है इंडिया आपका, वर्ब है पहली मस्ट एड्रेस और दूसरी वर्ब है मस्ट यूज। हेल्पिंग वर्ब दूसरी बार नहीं लिखी गई है एंड कंजंक्शन के आने के बाद। सेम हेल्पिंग वर्ब्स को आप ओमिट कर देते हैं। सब्जेक्ट वर्ब इसी तरीके से ग्रीन और पिंक कलर में मिलेगा। अगर आप आर्टिकल में आज पहली बार आए हैं क्लास में तो ध्यान करना इस चीज़ को, ग्रीन और पिंक सब्जेक्ट और वर्ब आपको पकड़ते जाना है। आपके सामने मैंने मार्कअप कर दिया है ताकि आप इससे और अंडरस्टैंडिंग ले सको। चलो डिस्पैरिटी नाम के वर्ड पे नजर डालते हैं। देखिए पैरिटी मतलब इक्वालिटी, बराबरी। डिस्पैरिटी का मतलब है असमानता यानी कि इनइक्वालिटी। आई बात समझ में? पैरिटी मतलब इक्वालिटी, डिस्पैरिटी और इनइक्वालिटी एक दूसरे के सिनोनिम है। पेनिशिया का मतलब होता है रामबाण, एक ऐसी औषधि, एक ऐसी दवा जो सब जो है सारे मर्ज की एक ही दवा होती है ना, वो कहलाती है पेनिशिया। वैसे होती नहीं ऐसी कोई दवाई, लेकिन अगर कोई ऐसी दवा हो जिससे सारे मर्ज जो है दूर हो जाएं, सारी बीमारियां दूर हो जाएं, उसको बोलते हैं panacea. A remedy for all diseases, ये एक वन वर्ड है, याद रखें इसको। इसके मैं कुछ सिनोनिम आपको बता देता हूँ अच्छे अच्छे। क्योर ऑल, जो सब चीज़ों को क्योर कर दे क्योर ऑल होता है। नॉस्ट्रम, कैथोलिकॉन और एलिक्सिर, ध्यान करना नॉस्ट्रम और एलिक्सिर अच्छे वर्ड्स हैं, एडवांस वर्ड्स हैं। नॉस्ट्रम और एलिक्सिर, कैथोलिकॉन तो बहुत कम सुना होगा आपने, पहली बार सुन रहे हो शायद आप। इन दोनों वर्ड्स को जरूर याद रखना, एलिक्सिर और नॉस्ट्रम को पेनिशिया के सिनोनिम्स हैं। चलिए एक छोटा सा कॉन्सेप्ट करेंगे यहाँ पे ग्रामर का, फिर आगे बढ़ते हैं। मैं कुछ सेंटेंसेज आपके सामने रख रहा हूँ और आप सभी को एक चैलेंज शो करता हूँ छोटा सा, दस पंद्रह बीस सेकंड लो। इन सेंटेंसेज में कहीं कोई एरर आपको दिख रही है क्या? आराम से देखो, चलो आराम से वीडियो को पॉज कर लेना, कई बार कर चुके हैं कॉन्सेप्ट। कॉन्सेप्ट है बिटवीन और एंड का, कोरिलेटिव कंजंक्शंस का, बिटवीन प्लस में एंड। और दूसरा कॉन्सेप्ट है फ्रॉम प्लस में टू का। ये है पेयर में बंधी हुई प्रेपोजिशन, पेयर प्रेपोजिशंस, ये साथ में आती हैं फ्रॉम और टू जब भी रेंज बताना हो, और बिटवीन और एंड भी साथ में आता है जब भी कोई रेंज बतानी हो। अब मैं आपको एग्जाम्पल के जरिए समझाता हूं इन दोनों को कैसे यूज करना है, ठीक है। There are five toll collection booths booths between Jaipur to Gwalior. तो अगर जयपुर से आप ग्वालियर निकलें, है ना, कुछ काम से निकलें, तो पांच आपको टोल कलेक्शन के बूथ्स मिलेंगे। देखो ये सेंटेंस हिंदी में तो ठीक लग रहा है लेकिन इंग्लिश में गलत है। अब देखो कैसे, बिटवीन के साथ में आपने यूज कर दिया है टू को। अब आपके पास दो तरीके हैं, या तो इस टू को बना दो एंड, आप लिख दो बिटवीन जयपुर एंड ग्वालियर, या फिर अगर आपको यहाँ पे टू ही लिखना है तो इस बिटवीन को बना दो फ्रॉम। समझ में आ गया? फ्रॉम प्लस में टू, बिटवीन प्लस में एंड, किसी रेंज बाउंड चीज को बताने के लिए। तो फ्रॉम जयपुर टू ग्वालियर भी ठीक है, between and between Jaipur and Gwalior भी ठीक है, याद रखना। The inflation has ranged between this percentage to this percent for the entire year.
इन्फ्लेशन रेंज बाउंड रहा है इस रेंज के अंदर पूरे साल के लिए। अगेन बिटवीन के साथ में टू लगा रखा है, देखने में सही लग रहा होगा, टेक्निकली गलत है, यहाँ लिखो बिटवीन और साथ में लिखो एंड, ठीक है, और या फिर फ्रॉम प्लस में to. From waking up and sleeping exam aspirant should dedicate at least eight hours to studies. जगने से लेकर के सोने तक एग्जाम के एस्पायरेंट्स को डेडिकेट करना चाहिए कम से कम आठ घंटों को अपनी पढ़ाई के लिए। तो जगने से सोने तक लिखना है तो from waking up to sleeping लिखो, है ना, और या फिर जगने से सोने के बीच की बात कर रहे हो तो यहाँ लिखो बिटवीन और यहाँ लिखो एंड। दोनों ही ठीक है, दोनों का अपना अपना मीनिंग है, लेकिन मिक्स दोनों को नहीं करना है। सिंपल कॉन्सेप्ट आज के क्विज में यूज होगा। चलो अब इस पूरे आर्टिकल की आपको दिखा देते हैं वोकैबुलरी एक साथ, ताकि आप इसको स्मूथली पढ़ते जाएं। साथ ही आप सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम एस्पायरेंट्स को मॉक टेस्ट के लिए मैं रिफर करूंगा टेस्टबुक डॉट कॉम। इसकी खूबी ये है कि इसमें फोर सेवेंटी एग्जाम्स के चौंतीस हज़ार से ज़्यादा मॉक टेस्ट एक सिंगल पैकेज में अवेलेबल है। अब चौंतीस पैंतीस हज़ार मॉक टेस्ट हैं तो इसमें ईजी भी होंगे, डिफिकल्ट भी होंगे, मॉडरेट भी होंगे, हर तरह के मॉक टेस्ट को प्रैक्टिस करने का आपको मौका मिलता है। ये सारे मॉक टेस्ट सभी एग्जाम से एक सिंगल पैकेज में अवेलेबल है। एक साल की वैलिडिटी थ्री डबल नाइन से, तीन साल की वैलिडिटी में फाइव डबल नाइन से। लेकिन वन ईयर पास और थ्री ईयर पास पे अगर आप कोड लगाते हैं वाई टी टेन तो आपको एडिशनल डिस्काउंट मिलता है वन ईयर पास थ्री सिक्सटी में और थ्री ईयर पास फाइव फोर्टी के अंदर। जरूर से डिस्काउंट का फायदा उठाएं, कोड लगाएं वाई टी टेन। इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में आपका लिंक आपको मिल जाएगा। चलिए अपनी वोकैब शीट है, सारे नए और पुराने वर्ड्स इसमें मिलेंगे। ये अपना टेलीग्राम ग्रुप है, यहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। नया ग्रुप है, पुराना वाला बंद हो चुका है, यहीं पे आपको सारे नोटिफिकेशन और पीडीएफ मिल जाते हैं। आज के वर्ड्स हमारे पास पाँच छः। एक वर्ड है सेट असाइड या ले असाइड, फ्रेजल वर्ब है। फिर स्टार्क नाम का एक एडजेक्टिव है, पहले कर चुके हैं, थोड़ा याद करने की कोशिश करो, पुराने वर्ड्स हैं। इम्पिंज ऑन या अपॉन फ्रेजल वर्ब है, ये भी हो चुकी है। स्टम्बलिंग ब्लॉक कई बार कर चुके हैं। क्राफ्ट एंड गाइल, ये एक नाउन फ्रेज है, बहुत पहले किया था, आज रिपीट होगा। यूबिक्यूटस बहुत अच्छा वर्ड है। अग्रेरियन ये नया वर्ड है और ग्लेरिंग ये भी नया वर्ड है। तो पहले पुराने वर्ड्स देख लेते हैं। सेट असाइड, ले असाइड, दो मीनिंग रखती हैं फ्रेजल वर्ब्स, दोनों एक दूसरे की सिनोनिम है और मीनिंग कितने हैं इनके, दो दो। दोनों का पहला मीनिंग है किसी चीज़ को इग्नोर करना, कैंसिल करना। मैंने आपको एक सलाह दी, आपने सेट कर दिया उसको असाइड बाजू में रख दिया साइड में, आपने मेरी सलाह को नहीं माना, सेट असाइड कर दिया। तो किसी चीज़ को कैंसिल या इग्नोर करना सेट या ले असाइड कहलाता है। दूसरा इसका मीनिंग होता है सेव करना फ्यूचर के लिए। आपने कुछ पैसे, आपकी इनकम होती है, सैलरी आती है, सैलरी में से दस पाँच हज़ार रुपये निकाल के रख देते हो किसी म्यूचुअल व्यूचुअल फंड में डाल के, आप उसको सेट असाइड या ले असाइड कर रहे हो अपनी इनकम को। तो किसी भी चीज़ को फ्यूचर के लिए यूज़ कर, इस्तेमाल के लिए अगर सेव करते हैं तो भी सेट या ले असाइड होता है। आया समझ में? दोनों ही मीनिंग ये फ्रेजल वर्ब रखती हैं। कुछ सेंटेंस बनाएंगे। All of us should set aside a portion of our income for future. हम सभी को सेट असाइड करना चाहिए, सेव करना चाहिए अपने इनकम के एक पोर्शन को आने वाले कल के लिए। ये तो हो गया पहला मीनिंग। और दूसरा, the court has set aside the provision of reservation for Marathas for state government jobs. Court ने सेट असाइड कर दिया है, दरकिनार कर दिया है, इग्नोर या कैंसिल कर दिया है उस नियम को जो है आरक्षण का, रिजर्वेशन का मराठा लोगों के लिए स्टेट गवर्नमेंट जॉब्स में महाराष्ट्र के अंदर। तो सेट असाइड को आज आप आर्टिकल में देखेंगे। स्ट्राइक डाउन, क्वैश, एब्रोगेट, ये पहले वाले का सिनोनिम, सेव जो है दूसरे वाले का सिनोनिम मीनिंग का। थोड़ा डिटेल में करवा रहा हूँ ताकि दिमाग में बैठे चीज़ें, है ना।
स्टार्क एक नया वर्ड है, स्टार्क एक एडजेक्टिव होता है, इसका मतलब होता है प्लेन एंड ग्लूमी, एक ऐसी चीज जो आपके सामने हो और बड़े ही उदासी भर-, भरी हो, डिसअपॉइंटिंग हो आपके लिए, है ना। स्टार्क मतलब प्लेन हो, साफ हो और डिसअपॉइंटमेंट भरा हो। His actions were in stark contrast to his words, उसके एक्शन जो है सीधे सीधे तौर पे, डिसअपॉइंटिंग तौर पे कॉन्ट्रास्ट में थे, उल्टे थे उसके वर्ड्स के। बोलता कुछ और था, करता कुछ और था, है ना। तो स्टार्क कॉन्ट्रास्ट था, प्लेन और ग्लूमी था, डिसअपॉइंटिंग भी था और साफ साफ भी था। अटर, ब्लीक, ग्रिम, डिस्मल सब इसके सिनोनिम है। ब्लीक को आज आप आर्टिकल में देखने वाले हैं, स्टार्क के सिनोनिम को। इम्पिंज ऑन या अपॉन फ्रेजल वर्ब होती है, इसका सबसे अच्छा मीनिंग है किसी चीज़ पे बैड इफेक्ट छोड़ना, और कभी-कभी इसका मीनिंग होता है किसी चीज़ को वॉयलेट करना, सीमाओं की नॉर्मल लिमिट से पार हो जाना, है ना। दोनों ही मीनिंग ये फ्रेजल वर्ब रखती है। The new law may impinge upon the freedom of press, नया लॉ इम्पिंज अपॉन कर सकता है, बैड इफेक्ट को छोड़ सकता है या लिमिट्स को क्रॉस कर सकता है फ्रीडम ऑफ प्रेस की, पत्रकारिता की फ्रीडम की। आया समझ में? तो जो फ्रीडम है उसको वायलेट कर देगा या फ्रीडम पे बैड इंपैक्ट छोड़ेगा, इम्पिंज ऑन करेगा। इसको इंपैक्ट, एनक्रोच या ट्रैम्पल अपॉन भी करते हैं। ट्रैम्पल अपॉन का मतलब होता है किसी चीज़ को कुचल देना, है ना, कुचल देना। याद रखना फ्रेजल वर्ब ट्रैम्पल अपॉन। चलिए, स्टम्बलिंग ब्लॉक, ऐसा ब्लॉक, ऐसा पत्थर जिस पे आप स्टम्बल करें जो आपको लड़खड़ाने पे मजबूर करे। लड़खड़ाना मतलब स्टम्बल करना, ठीक है। तो स्टम्बलिंग ब्लॉक वो ब्लॉक है जो आपके रास्ते की रुकावट है, अचानक से आ जाता है, आप लड़खड़ा के नीचे गिर जाते हो। आ गया समझ में? स्टम्बलिंग ब्लॉक मतलब रुकावट। Corruption is a major stumbling block in the growth story of India. भ्रष्टाचार जो है सबसे बड़ी रुकावट है इंडिया की ग्रोथ की कहानी में, है ना। स्टम्बलिंग ब्लॉक के सिनोनिम है रुकावट के hurdle, impediment, deterrent, hindrance, obstruction, handicap. ये वर्ड्स कई बार डिस्कस कर चुके हैं, इन्हीं में से एक सिनोनिम इसका इंपेडिमेंट, इसको आज आप आर्टिकल में देखने वाले हैं, ठीक है। रुकावट को बोलते हैं इंपेडिमेंट। क्राफ्ट एंड गाइल एक नाउन फ्रेज है, इसका मतलब होता है आपकी आर्ट और क्लेवरनेस, किसी काम को करने का आपका तरीका, आर्टफुल तरीका। Salesman used his craft and guile to close every deal. Salesman इस्तेमाल करता था अपनी कलाबाजी को, अपनी एक्सपर्टीज को हर डील को पूरा करने के लिए, क्लोज करने के लिए। क्लोज अ डील का मतलब है किसी डील को पूरा करना। क्राफ्ट एंड गाइल का एक सिनोनिम है प्रोफिशिएंसी, जिसको आज देखने वाले हो प्रोफिशिएंसी को, है ना। प्रोफिशिएंसी इसका सिनोनिम है, इसको आज आप आर्टिकल में देखेंगे। ट्रिकरी और एक्सपर्टीज इसके सिनोनिम होते हैं। कोई भी काम करने की जो कलाबाजी होती है ना, वो कहलाती है उसकी प्रोफिशिएंसी या क्राफ्ट एंड गाइल। यूबिक्यूटस बहुत बार देख चुके हो इस वर्ड को, वन वर्ड भी है। जो चीज़ हर जगह हो, ओमनी प्रेजेंट हो, परवेसिव हो, वाइड स्प्रेड हो, यूनिवर्सल हो, वो होती है यूबिक्यूटस। जैसे प्लास्टिक बैग्स आर यूबिक्यूटस, हर जगह जहां नजर मारो मार लो आप, पॉलीथीन की थैलियां आपको मिलेंगी। यूबिक्यूटस का सिनोनिम वाइड स्प्रेड, इसको आज आप आर्टिकल में देखेंगे। वो क्या है, बहुत सारी होगी ना आज। चलो अब नो, दो नए वर्ड्स भी करते हैं, ये तो सारे पुराने थे, है ना। एक वर्ड है एग्रेरियन, बहुत अच्छा वर्ड है, इसका मतलब होता है एग्रीकल्चरल। जो भी चीज़ कृषि से आधारित हो, खेती से जुड़ी हो, वो कहलाती है agrarian. Indian economy is primarily agrarian. Bharat की अर्थव्यवस्था मुख्यतः कृषि प्रधान है, रिलेटिंग टू एग्रीकल्चर है, एग्रेरियन है। ये वर्ड याद रह जाएगा ना, एग्रीकल्चर से एग्रेरियन एडजेक्टिव फॉर्म में। और ग्लेयरिंग, जो चीज़ जो ग्लेयर करती हो, ग्लेयर का मतलब होता है चमकना। हर वो चीज़ जो ऑब्वियस है, एपरेंट है, जो दूर से ही चमक रही है, देखते ही दिखाई पड़ रही है, वो चीज़ कहलाती है ग्लेयरिंग।
जैसे several glaring errors in your writing leaves a bad impression on the readers. आपकी राइटिंग में, लिखावट में बहुत सारी चमकने वाली जो एरर्स है, दूर से बड़ी बड़ी मोटी मोटी जो एरर्स है, है ना, वो एक खराब इंप्रेशन को छोड़ती है आपके रीडर्स पे। तो ग्लेरिंग नाम का वर्ड इस तरह से आप यूज़ करें। फ्लैग्रेंट, नोटिसेबल या कॉन्स्पिक्यूअस इसके सिनोनिम है, साफ साफ दिखाई देने वाली चीज़ के लिए। आज इस आर्टिकल में ग्लेरिंग को आप देखेंगे। चलिए, वोकैब आज बहुत सारी हो गई है, लेकिन अच्छा है, कभी कभी ऐसा डोज हमें मिलता है वोकैब का। चलिए, समरी बहुत सीधी सी है। आपने सुना होगा भारत की कई स्टेट्स में ऐसे लॉज बन रहे हैं कि प्राइवेट सेक्टर की जॉब्स में भी आपको आरक्षण मिलेगा अगर आप स्टेट के ही हैं, बाहर से आए हैं तो नहीं मिलेगा और स्टेट के हैं तो आपको मिल जाएगा। ये ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि कोविड के बाद में जॉब्स बहुत कम हो गई हैं और बहुत सारी स्टेट गवर्नमेंट्स ऐसे मेजर्स को अपनी यूथ को खुश करने के लिए लेकर के आ रही हैं, है ना। आप हरियाणा के हो तो हरियाणा की किसी कंपनी में आपको ही नौकरी दी जाएगी, किसी राजस्थान या किसी दिल्ली वाले को नौकरी नहीं मिलेगी। अब हमारा आर्टिकल ये कह रहा है कि ये जो लॉज लेकर के आ रही है ना गवर्नमेंट्स, ये Wrong Solution है। सोल्यूशन ये है कि गाँवों और शहरों के बीच में बहुत बड़ी डिवाइड है और कई स्टेट्स बहुत ज़्यादा रिच है और कई बहुत ज़्यादा पुअर है। इसके लिए सेंट्रल गवर्नमेंट को कुछ करना चाहिए, ना कि स्टेट गवर्नमेंट्स को सीधे-सीधे आरक्षण लगा देना चाहिए। ये सारे आरक्षण के जो लॉज हैं सुप्रीम कोर्ट की स्क्रूटनी में है, बहुत जल्दी कोर्ट इनको खारिज भी कर सकती है क्योंकि हमारी संवैधानिक स्वतंत्रताओं से, मूल अधिकारों से ये वायलेट करते हैं उनको, है ना। आप कहीं भी बस सकते हो लेकिन हरियाणा में नहीं बस सकते क्योंकि हरियाणा में आपको नौकरी नहीं मिलेगी। तो हमारा आर्टिकल यही कह रहा है कि आपको अगर करना है तो ठीक से इस प्रॉब्लम को एड्रेस करो। Reservation is not a panacea, हर जगह पे इसका यूज इस्तेमाल ना करें। आ गया समझ में? आज की टोन है वार्निंग, वार्न कर रहा है, Wrong Solution मत आजमाओ, ऐसा मत करो। जब भी मत करो मत करो मत करो की बात होती है, आर्टिकल लिखा होता है वार्निंग टोन में, चेताने वाली टोन में। शुरू कर लें, चलो। कह रहा था issue of reserving private sector jobs for people domiciled within the state, the same state, may face its first judicial test soon. कह रहा है जो इशू है, जो मुद्दा है रिजर्व करने का, आरक्षित करने का प्राइवेट सेक्टर में जॉब्स को। अच्छा, किन के लिए भाई? फॉर लगा के बता रहा है, ऐसे लोगों के लिए जो डोमिसाइल्ड हैं, जो कि बसे हुए हैं। डोमिसाइल्ड का मतलब होता है किसी जगह पे निवास करना है ना, वहीं पे बस जाना। ऐसे लोगों के लिए जो मूल निवासी हैं, जो डोमिसाइल्ड हैं उसी स्टेट के अंदर, विद इन द सेम स्टेट। कह रहा है ये जो इशू है ना स्टेट के लोगों को नौकरियों में आरक्षण देने का, ये इशू फेस कर सकता है और किसको, अपनी पहली संवैधानिक जांच को, जुडिशल जो है टेस्ट को बहुत जल्दी। तो ये लॉज तो आ रहे हैं, लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट इन लॉज को एक एक करके इनकी स्क्रूटनी करने वाली है। इशू की वर्ब है मे फेस। मे आप जानते हैं फ्यूचर को बताता है, फ्यूचर की प्रोबेबिलिटी को याद रखें। मे और माइट दोनों के साथ में लाइकली, पॉसिबली, परहैप्स ऐसे वर्ड्स यूज नहीं होते, है ना। डोमिसाइल का मतलब होता है कहीं पे आप बेस्ड हो, इसी से वर्ड बना है डोमिसाइल सर्टिफिकेट जो आप गवर्नमेंट से बनवाते हो, जिसमें लिखा होता है आप कौन सी स्टेट के या कौन से डिस्ट्रिक्ट के मूल निवासी है ना, मूल निवासी प्रमाण पत्र इसको बोलते हैं। डोमिसाइल्ड एडजेक्टिव, डोमिसाइल सर्टिफिकेट उसी से बना है। चलिए आगे बढ़े।
कह रहा है Supreme Court has asked the Punjab and Haryana High Court to decide within 4 weeks the validity of the Haryana law mandating 75% reservation for local candidates in private sector jobs that pay up to 30,000 rupee a month. कह रहे सुप्रीम कोर्ट ने कहा है, हैज आस्क्ड, अच्छा किसको कहा है भाई? पंजाब और हरियाणा की हाई कोर्ट को। अच्छा क्या कहा है कि आप करो डिसाइड, अच्छा कब तक? 4 वीक्स में, विद इन 4 वीक्स। अच्छा किस चीज़ को? वैलिडिटी को, वैधता को। अच्छा किसकी? नए हरियाणा के लॉ की, हरियाणा के नए कानून की। कौन सा कानून? जो मैंडेट करता है, जो जरूरी बनाता है 75% रिजर्वेशन को, आरक्षण को लोकल कैंडिडेट्स के लिए, हरियाणा के लड़के लड़कियों के लिए। और कहाँ पे? प्राइवेट सेक्टर की जॉब्स में। अच्छा किस तरह की प्राइवेट सेक्टर जॉब्स? वो वाली जॉब्स दैट जो पे करती हैं 30,000 रुपए तक, अप टू रुपी 30,000 एक महीने में मंथ। ऐसा बोला सुप्रीम कोर्ट ने। कोर्ट को, सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट को बोला है 4 वीक के अंदर डिसाइड करके हमें बताओ कि क्या ये लॉ जो 75% नौकरियां देते हैं हरियाणा के लड़के लड़कियों को, आरक्षित करते हैं 30,000 रुपये वाली, सही है या गलत है। कोर्ट की वर्ब है एडजस्ट, दैट की वर्ब है पे, दैट आया है प्राइवेट सेक्टर जॉब्स के लिए, ठीक है, इसका एंटीसीडेंट है प्राइवेट सेक्टर जॉब्स, उसके लिए रिलेटिव प्रोनाउन है दैट। जैसा एंटीसीडेंट होगा वैसे ही रिलेटिव प्रोनाउन की वर्ब होगी। जॉब्स यहाँ पे प्लूरल है इसलिए दैट की वर्ब भी पे लिखी हुई है, प्लूरल वर्ब है, पीछे एस नहीं आ रहा। अप टू मतलब तक, 30,000 रुपये तक। मैंडेटिंग यहाँ पे एक एडजेक्टिव है, वो वाला लॉ जो मैंडेट करता है, है ना। मैंडेट एक नाउन भी है, मैंडेट एक एडजेक्टिव भी है, दोनों फॉर्म में इसको आप कई बार देखते हो। नाउन फॉर्म में मतलब होता है मैंडेट का एक नेसेसरी ड्यूटी, जैसे आरबीआई को मैंडेट मिला हुआ है कि आप इन्फ्लेशन को कंट्रोल करो, है ना, मैंडेट है उसका। और वर्ब फॉर्म में मैंडेट का मतलब होता है किसी चीज़ को नेसेसरी बनाना। आगे समझ में? तो नेसेसरी, नेसेसरी नाउन और वर्ब दोनों फॉर्म में ये वर्ड जो है ऐसा ही मीनिंग लेगा। आपका फर्ज मैंडेट है नाउन फॉर्म में, और किसी चीज़ को आपका फर्ज बना देना मैंडेट है वर्ब फॉर्म में। चलिए आगे बढ़े। कह रहा है even though the apex court set aside an interim stay order granted by the HC, the High Court, it was only doing so because the stay was granted without assigning reasons. अब कोर्ट ने ये तो बोल दिया हरियाणा वालों को, हरियाणा की कोर्ट को कि आप इसकी जो है जांच करो, लेकिन साथ में कोर्ट ने एक और काम किया, सुप्रीम कोर्ट ने कह रहा है यहाँ तक कि जबकि इवन दो या हालांकि जबकि कोर्ट ने सेट असाइड कर दिया, सेट असाइड करना समझाया ना आपको, किसी चीज़ को दरकिनार कर देना, साइड में रख देना। कोर्ट ने साइड में रख दिया, इग्नोर कर दिया, क्वैश कर दिया, कैंसिल कर दिया एक इंटरिम स्टे ऑर्डर को। स्टे ऑर्डर मतलब किसी चीज़ को स्टे कर देते हो, रोक देते हो, इंटरिम मतलब टेम्परेरी, तो टेम्परेरी स्टे ऑर्डर जो है उसको साइड में रख दिया। अब ये कौन सा स्टे ऑर्डर था भाई, किसका था? जो ग्रांटेड बाय था, जो दिया गया था हरियाणा और पंजाब की हाई कोर्ट के द्वारा, है ना, बाय द हाई कोर्ट। कह रहे हालांकि कोर्ट ने ऐसा किया है, लेकिन क्यों किया है भाई? It was only doing so, ये सिर्फ इसलिए ऐसा कर रही थी, महज इसलिए ऐसा कर रही थी क्योंकि बिकॉज जो स्टे था ना वो ग्रांट किया गया था बिना असाइन किए किसी रीजन को, बिना दिए गए किसी कारण को।
तो पहले हरियाणा की सरकार ने इस रिजर्वेशन के लॉ को साइड में रखवा दिया था। सुप्रीम कोर्ट ने बोला साइड में मत रखवाओ, इसको चलने दो और चार वीक में बताओ इसको बंद करना है परमानेंटली या परमानेंटली चलते देना है। क्योंकि आपने जब इसको साइड में रखने का ऑर्डर दिया था उस ऑर्डर के अंदर आपने कोई रीजन नहीं दिया था। अगर रीजन दिया होता तो हम आपकी बात मान भी लेते। आगे बात समझ में। एपेक्स कोर्ट की वो है सेट असाइड पास्ट टेंस में set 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 V one V two V three same रहती है, यहाँ पे वी टू लगी हुई है, याद है ना। सेट है, पुट है, बर्स्ट है, सारी ऐसी वर्ब्स जिनकी V one V two V three same रहती है। यहाँ पे सेट असाइड का मतलब है किसी चीज़ को इग्नोर करना, ओवर रूल करना, कैंसिल करना। चलिए, इंटरिम मतलब जो कि थोड़े से टाइम के लिए होता है, परमानेंट नहीं होता, टेम्परेरी होता है। ग्रांटेड यहाँ पे एडजेक्टिव है, वो ऑर्डर जो ग्रांट किया गया था। इट की वर्ब है was doing, was doing past continuous tense में। स्टे की वर्ब है was granted past indefinite tense passive में। चलिए आगे बढ़ते हैं। कह रहा है it is a settled principle that legislation can not be stayed unless there is a preliminary finding that it is unconstitutional or suffers from any glaring illegality. तो कह रहा है ये एक सेटल्ड प्रिंसिपल है, इस बात पे सारी चीजें सेटल्ड हैं इस कानून के ऊपर। कौन से कानून पे भाई? It is a settled principle that वो ये कि लेजिस्लेशन को स्टे नहीं किया जा सकता, किसी भी कानून पर रोक नहीं लगाई जा सकती। अच्छा, कब तक नहीं लगाई जा सकती? अगर ऐसा ना हो, अनलेस, अगर ऐसा ना हो, और क्या ना हो कि एक प्रिलिमिनरी फाइंडिंग हो, एक प्रिलिमिनरी मतलब बेसिक सी, बिल्कुल शुरुआती, एक शुरुआती ऐसी फाइंडिंग हो, ऐसा आपको ऑब्जर्वेशन मिल जाए कि ये लॉ जो है ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, असंवैधानिक है, या फिर ये लॉ सफर करता है किसी साफ साफ दिखाई देने वाली ग्लेरिंग सी इलीगैलिटी से, जो है इलीगैलिटी आप जानते हो, जो अवैधता होता है, कानून के खिलाफ होता है। तो ये एक सेटल प्रिंसिपल है, किसी भी लॉ को गवर्नमेंट, गवर्नमेंट का कोई भी कानून जो है सरकार उसको जो है कोर्ट जो है उस पर स्टे नहीं डाल सकती अगर वो कानून देखने में बिल्कुल सही लगे या फिर उसमें कोई गलती ना मिले। तो इट की वर्ब है इज, लेजिस्लेशन की वर्ब है can not be stayed, finding की वर्ब है इज. फाइंडिंग यहाँ पे सब्जेक्ट है, इज वर्ब है, वर्ब पहले आई हुई है क्योंकि देर से क्लोज शुरू हुआ है, आप जानते हो। इट की दो वर्ब्स आई हैं, इज अनकॉन्स्टिट्यूशनल और इट सफर्स, और कंजंक्शन के बाद दोनों वर्ब्स जुड़ी हुई हैं। ग्लेयरिंग मतलब जो साफ साफ दिखाने, देखने में सही हो, ऑब्वियस हो, नोटिसेबल हो, जो चमक रहा हो ना, दूर से ग्लेयर करता हो। चलिए, बहुत कुछ है इस सेंटेंस में देखने वाला। अब एक छोटा सा कॉन्सेप्ट अपने देख लेते हैं, कई बार कर चुके हैं, आज रिपीट हो जाएगा। एक काम करो, तीनों ये सेंटेंसेस लास्ट वाले, इनमें कोई आपको एरर दिख रही हो तो ढूँढने की कोशिश करो, फाइंड करने की। लास्ट के तीनों सेंटेंसेस में कोई ग्लेरिंग एरर आपको अगर दिखती हो तो पकड़ने की कोशिश करो। चलिए देखिए, अनलेस, अनटिल और लेस्ट, इन तीनों के बाद में कभी नोट ना लगाएँ, ठीक है। अनलेस का मतलब होता है अगर ऐसा ना हो, अनटिल का मतलब होता है जब तक ऐसा ना हो, और लेस्ट का मतलब होता है कहीं ऐसा ना हो। हिंदी के सारे फ्रेज हैं, आप जानते हो, इंग्लिश में भी वैसे चलते हैं, है ना। बस इनके बाद ना इसमें ऑलरेडी आ रहा है, ना तो इसमें ऑलरेडी आ रहा है, इसमें भी आ रहा है, तो इनके बाद में कभी नॉट नहीं लगाना, है ना। Unless we don't drive faster we will miss the train. अगर हम ड्राइव फास्ट ना करें और तेज़ी से गाड़ी ना चलाएँ तो हम ट्रेन को मिस कर देंगे। तो अनलेस के साथ में आपने डोंट लगा दिए, नॉट आ चुका है, गलत है। आप यहाँ लिखो unless we drive faster we will miss the train.
आगे समझ में? Until the pandemic is not over mask are compulsory. जब तक पैंडमिक खत्म नहीं हो जाती मास्क जरूरी है। खत्म नहीं हो जाती, आपने यहाँ पे नोट लगा दिया, लेकिन अनटिल में नोट आ चुका है तो यहाँ से निकाल दो, लिख दो until the pandemic is over mask are compulsory. वैसे maintain social distancing lest you don't catch the disease. Social distancing को मेंटेन करें, कहीं ऐसा ना हो कि आप जो है बीमार हो जाएं, यू कैच द डिसीज. तो क्या करें भाई, लेस्ट के साथ में भी डोंट नहीं आना चाहिए, आप यहाँ पे लगाएं lest you catch the disease. याद रखें लेस्ट, लेस्ट के साथ में नॉट तो आता नहीं है, बल्कि साथ में वर्ब की बेस फॉर्म भी शुरू होती है। तो यहाँ पे कैच ही लिखना है, अगर ही होता तब भी कैच, अगर शी होता तब भी कैच, यू है तब भी कैच, वर्ब की बेस फॉर्म ही आती है लेस्ट के बाद में, ठीक है ना। ये एडिशनल रूल है। लेस्ट के बाद में शुड भी आप बीच में लगा हुआ देख सकते हैं, you should catch the disease भी बिल्कुल ठीक है। लेस्ट के बाद में बेस फॉर्म या शुड दोनों में से कोई भी लग जाता है। चलिए आज के क्विज में कॉन्सेप्ट यूज होगा। एक चीज़ याद रखना, यहाँ पे नोट लगने में कोई दिक्कत नहीं है, इस तरफ कोई दिक्कत नहीं है। अनलेस के बाद नहीं लगेगा तो मतलब अनलेस के बाद वाले क्लोज में नहीं लगेगा। यहाँ पे लगने में कोई दिक्कत नहीं है, इसमें लगने में कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पे लगने में दिक्कत है। लेस्ट के बाद में नोट लगने में दिक्कत है, लेस्ट से पहले नोट लगने में कोई दिक्कत नहीं है। याद रखना जो क्लोज दिया है उस क्लोज में नोट नहीं आएगा कंजंक्शन के बाद, दूसरे क्लोज की बात यहाँ पे नहीं की जा रही। चलो, अ, कह रहा there are quite a few issues that arise when the state introduces a quota in the private sector, especially if it is based on a domicile norm. अब बता रहा है ऐसे सारे कानूनों की दिक्कत क्या है। कह रहा है बहुत सारे क्वाइट अ फ्यू इश्यूज हैं, काफ़ी सारे इश्यूज हैं, क्वाइट अ फ्यू मतलब काफ़ी सारे। और कह रहे जो अराइज होते हैं, जो उठ खड़े होते हैं जब व्हेन स्टेट जो है इंट्रोड्यूस करती है ऐसे कोटा को, ऐसे एक आरक्षण को प्राइवेट सेक्टर में, खास करके अगर ये बेस्ड हो, अगर ये आधारित हो डोमिसाइल नॉर्म पे, किसी आदमी की मूल निवास के जो है नियमों पे, कहाँ पे आप पैदा हुए हो उसके हिसाब से आपको नौकरी मिलेगी इंडिया के अंदर ही। ये ऐसे कानून जो है इनसे बड़े इशू खड़े होते हैं। थोड़ी डिस्टर्बेंस आ रही है बाहर से, है ना, एडजस्ट कर लेना। इश्यूज की वर्ब है आर, दैट की वर्ब है अराइज, दैट आया इश्यूज के लिए, प्लूरल एंटीसीडेंट और प्लूरल वर्ब। अराइज का मतलब होता है उठ खड़े होना, किसी चीज़ का पैदा हो जाना। स्टेट की वर्ब है इंट्रोड्यूसेस, स्टेट की वर्ब है इंट्रोड्यूसेस, इट की वर्ब है इज बेस्ड। आगे बढ़े, राइज और अराइज के बीच का डिफरेंस आप जानते हैं। राइज का मतलब भी उठ खड़े होना, अराइज का मतलब भी उठ खड़े होना, लेकिन अराइज में चीज़ें पैदा हो जाती हैं, ऐसे उठ खड़ी नहीं होती, पैदा होकर उठ खड़ी होती हैं। आया समझ में? इनकी फॉर्म भी ऐसे चलेगी, rise rose risen, arise arose risen, ठीक है। आगे अ लगाते जाना है, राइज से अराइज बना लेना है। क्वेश्चन की अगर बात किए करें, a question has a reason या रीजन, आप यहाँ पे यूज करेंगे रीजन को। एक क्वेश्चन उठ खड़ा हुआ है यानी कि पैदा हो गया, कहीं क्वेश्चन पड़ा नहीं था जो खड़ा हो गया है ना। अगर पड़ा हुआ खड़ा हो जाए तो राइज, और अगर पैदा होकर खड़ा हो जाए तो अराइज, है ना। तो क्वेश्चन तो पैदा होकर खड़ा होगा ना, तो रीजन ना कि रीजन। सन हैज अ रीजन या रीजन, अब सन पैदा तो हुआ नहीं है तो सन तो राइज करेगा, तो सन हैज सन हैज रीजन। और वैसे ही प्रोटेस्ट हैव रीजन या रीजन, अगर प्रोटेस्ट थे ही नहीं तब तो रीजन हो गए, और प्रोटेस्ट पहले से हो रहे हैं और उठ खड़े हुए हैं तो रीजन हो गए।
आ गया समझ में? दोनों ही सही हैं। रीजन का मतलब है प्रोटेस्ट पहले नहीं थे, अभी शुरू हुए हैं। रीजन का मतलब है पहले ही चल रहे थे, अब और तेज हो गए हैं। तो इस तरीके से दोनों वर्ड्स के बीच में डिफरेंस करना सीखें। चलो ये स्क्रीनशॉट ले लिया करो, बाद में यही नोट्स का काम करते हैं, अलग से नोट्स बनाने की जरूरत नहीं होगी। कोशिश ये होनी चाहिए आपकी छः महीने में कम से कम हर नोट्स का मैं रिवीजन एक बार करूँ, at least once in a six months. कह रहा Andhra Pradesh and Jharkhand have also introduced such laws, while the ruling DMK in Tamil Nadu had promised 75 reservation in its election manifesto for last year's assembly polls. कह रहा आंध्र प्रदेश और झारखंड ने भी इंट्रोड्यूस किया है ऐसे कानूनों को, जबकि रूलिंग जो डीएमके है तमिलनाडु वाली वो प्रॉमिस कर चुकी थी इतने परसेंट रिजर्वेशन को अपने चुनावी मैनिफेस्टो में, चुनाव के जो है वायदे के पत्र में, मैनिफेस्टो में, पिछले साल के असेंबली पोल में, पिछले साल के विधानसभा चुनावों में। तो ऐसा हरियाणा ने नहीं किया, इससे पहले आंध्र प्रदेश और डीएमके जो है तमिलनाडु में वो भी कर चुके हैं। इन दोनों की वो है हैव इंट्रोड्यूस्ड, डीएमके की वो है हैड प्रॉमिस्ड। मैनिफेस्टो आप जानते हैं चुनावी घोषणा पत्र है ना, जिसमें पार्टियां लिखती हैं हम ये देंगे, बिजली मुफ्त, पानी मुफ्त, है ना, मैनिफेस्टो होता है वो। चलिए, कह रहा है given the bleak employment situation in the backdrop of the reported loss of millions of jobs during the pandemic, it is no surprise that the leadership in every state seeks to find employment opportunities for its youth. अब बता रहे सबको करने के पीछे ऑब्जेक्टिव क्या है सरकारों का। कह रहे देखते हुए गिवन ब्लीक एम्प्लॉयमेंट सिचुएशन को, एम्प्लॉयमेंट की बहुत ही डिसअपॉइंटिंग और प्लेन सिचुएशन को, किसी से छुपी नहीं है, प्लेन है और बड़ी ही ग्लूमी है, बड़ी डिसअपॉइंटिंग है, बड़ी ही निराशा भरी है। कह रहे देखते हुए साफ तौर पे निराशा भरी एम्प्लॉयमेंट की सिचुएशन को, और किस वजह से भाई, बैकड्रॉप में या पीछे पीछे या वेक ऑफ में reported loss of millions of jobs के, in the backdrop, backdrop of का मतलब होता है किसी चीज़ के बाद, है ना, या किसी चीज़ को देखते हुए। तो कह रहे देखते हुए बहुत सारा जो loss of millions of jobs हुआ है रिपोर्टेड है जो उस चीज़ को, कह रहे इस चीज़ को देखते हुए हुआ क्या, ये सारा काम हुआ पेंडेमिक के दौरान। कह रहा हुआ ये कि ये कोई सरप्राइज नहीं है, इसमें कोई अचंभा नहीं है कि जो लीडरशिप है, जो नेता हैं, जो बाबू हैं, अफसर हैं, हर स्टेट में वो चाहती है कि वो फाइंड करे रोजगार के अवसरों को, एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटीज़ को अपनी यूथ यानी कि अपने जवान लड़के लड़कियों के लिए, यूथ के लिए, यानी नौजवानों के लिए। आ गया समझ में? तो एम्प्लॉयमेंट सिचुएशन बहुत ख़राब है, बड़ी डिसअपॉइंटिंग है, सबको पता है। इस वजह से हर स्टेट की सरकार चाहती है कि कुछ ना कुछ अपनी यूथ के लिए कोई कानून बना के कुछ कर डाले। इट की वर्ब है इज, लीडरशिप की वर्ब है सीक्स। सीक का मतलब होता है किसी चीज़ को पाने की कोशिश करना। ब्लीक आप जान गए हैं, in the backdrop of, in the wake of या इन लाइट ऑफ, तीनों का मतलब होता है इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए, इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए। चलिए आगे बढ़े। कह रहे हैं in some states employers may find it cheaper to use the services of those from a far away state, while in others there may be an acute shortage of labour within the local population. कह रहे कुछ स्टेट्स में एम्प्लॉयर्स हो सकता है इस चीज़ को और सस्ता पाएँ, मे फाइंड इट चीपर, उनको सस्ता जो है लगे। और क्या इस्तेमाल में लेना सर्विसेज की ऐसे लोगों की जो दूर दराज की स्टेट से आए हैं, फार अवे स्टेट से आए हैं, है ना। तो कुछ स्टेट्स में ऐसा हो सकता है प्राइवेट सेक्टर वालों को बाहर वालों को नौकरियाँ देने में मज़ा आता हो, क्योंकि उनसे कम पैसे में वो काम ले लेते हैं। जबकि दूसरी में कई स्टेट्स में ऐसा भी हो सकता है, और कैसा अक्यूट शॉर्टेज हो सकती है, बहुत ज़्यादा कमी हो सकती है लेबर की, काम करने वालों की लोकल पॉपुलेशन के अंदर, जैसे कि महाराष्ट्र और तमिलनाडु, है ना। तो यहाँ पे लोकल पॉपुलेशन जो है बहुत महंगी है, उनसे काम करवाओगे तो सात सौ रुपये देने होंगे। किसी बाहर से, यूपी बिहार से किसी बंदे को लेके आओ, वो साढ़े चार सौ रुपये में करके देगा। तो ऐसा भी तो है ना, इस वजह से प्राइवेट सेक्टर को बड़ा इससे नुकसान पहुँचने वाला है। एम्प्लॉयर्स की वर्ब है मे फाइंड, शॉर्टेज की वर्ब है मे बी। एक्यूट का मतलब होता है एक्सट्रीम, शार्प, बहुत ज़्यादा। फार अवे मतलब दूर दराज की, फार अवे दूर दराज। चलिए आगे बढ़े, अब आ जाओ नेक्स्ट सेंटेंस में। ये तो इसने बताया इस लॉ से परेशानियां ये क्यों आ रहा है और क्या क्या इससे परेशानियां हैं, है ना। अब आगे बताएगा इस लॉ से कॉन्स्टिट्यूशन कैसे वायलेट होता है। कहीं कहीं कॉन्स्टिट्यूशन से भी इस लॉ का झगड़ा है। कह रहा है the first hurdle that a law such as the Haryana State Employment of Local Candidates Act will face is the constitutional bar on discrimination on the base of place of birth और रेसिडेंस। कह रहा है पहली जो हर्डल है, पहली जो रुकावट है, ऐसा एक लॉ जैसा कि, और कैसा भी, सच है जैसा कि Haryana State Employment of Local Candidates Act, यही वो लॉ है हरियाणा में जिससे हरियाणा के लड़के लड़कियों को स्टेट के प्राइवेट सेक्टर में जॉब ज़्यादा मिलेंगी। कह रहा है जो पहली हर्डल है ना, जो कि ऐसा एक लॉ फेस करेगा, विल फेस, कह रहा है दैट हर्डल इज, दैट रुकावट या ऑब्स्ट्रक्शन इज, वो क्या है भाई, कॉन्स्टिट्यूशनल बार, संवैधानिक रोक जो लगी हुई है, और किसके ऊपर, भेदभाव यानी डिस्क्रिमिनेशन के ऊपर, और किस आधार पे, ऑन द बेसिस ऑफ आधार पे आपके प्लेस ऑफ बर्थ और रेसिडेंस के। तो संविधान में लिखा हुआ है आप कहीं से भी आते हो, कुछ भी करते हो, कहीं भी पैदा हुए हो, कहीं भी आपका घर हो, आप भारत के किसी भी राज्य में जाके कोई भी व्यापार या कोई भी नौकरी कर सकते हैं। तो ये सबसे पहली हर्डल होगी इस लॉ के सामने जो हरियाणा ने बनाया है। हर्डल की वर्ब है इस, लॉ की वर्ब है विल फेस। डिस्क्रिमिनेशन मतलब भेदभाव, बायसनेस, बार मतलब रोक, किसी चीज़ पे बैन, और इसमें कुछ देखने वाला है नहीं, है ना। हर्डल के सिनोनिम आप जानते हो, impediment, hindrance, obstruction, stumbling block, याद है ना सारे के सारे। चलिए, कह रहा है even though the Constitution allows the government to prescribe a residential criterion for employment to public post, it is doubtful whether such a measure can be extended to the private sector. कह रहा है इस पूरे का एक अपवाद भी है, इस पूरी बात का एक एक्सेप्शन भी है। एक्सेप्शन ये है कि हालांकि इवन दो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन ये भी अलाउ करता है हमारी सरकार को, ध्यान रखना सरकार को, कि वो प्रिस्क्राइब करे, वो सजेस्ट करे एक रेसिडेंशियल क्राइटेरियन को, एक ऐसी कसौटी को जो आपके जो है रेसिडेंस के हिसाब से हो, जो आपके एड्रेस के हिसाब से हो, और किसके लिए भाई, एम्प्लॉयमेंट के लिए पब्लिक पोस्ट में।
रोजगार के लिए सरकारी नौकरियों में। तो कह रहे हैं हालांकि हमारा कॉन्स्टिट्यूशन इस पूरी बात के खिलाफ जाकर के इसके अपवाद तौर पे सरकार को ये ताकत देता है कि सरकारी नौकरियों में रेसिडेंशियल क्राइटेरियन सरकार रख सके। कह रहे फिर भी ये डाउटफुल है, इस चीज़ पे बड़ी शंका है, हाँ या ना ऐसा एक मेजर, ऐसा एक कदम एक्सटेंड किया जाएगा, बढ़ाया जाएगा, दिया जाएगा प्राइवेट सेक्टर को भी या नहीं। तो सरकारी नौकरियों में तो आपसे होता ही है, पता ही है आपको, गुजरात की जॉब भर रहे हो तो गुजरातियों को ज़्यादा प्रेफरेंस मिलेगी, है ना। लेकिन प्राइवेट सेक्टर में भी ये मिलेगा या नहीं मिलेगा, अभी ये सरकार को यानी कि कोर्ट को देखना पड़ेगा। कॉन्स्टिट्यूशन की वर्ब है अलाउज, इट की वर्ब है इज, डाउटफुल मतलब शंकाओं भरा, शक भरा, प्रिस्क्राइब करना मतलब सजेस्ट करना किसी चीज़ को, मैसर की वर्ब है can be extended passive voice में। क्राइटेरियन, इसका प्लूरल जानते हो कि नहीं जानते हो? चलो, कितने लोगों को क्राइटेरियन का सिंगुलर या प्लूरल बनाना आता है? अगर आपको ये प्लूरल लग रहा है तो सिंगुलर बताना, सिंगुलर लग रहा है तो प्लूरल बताना, कमेंट से बताना कितनों को याद है। ऐसे पांच नाउन्स हैं जो इसी तरीके से काम करते हैं, पांचों को याद करने की कोशिश करो, यही रिवीजन आपका हो जाएगा। चलिए कह रहे, अब जो लोग बोलते हैं ना सर हमें पता नहीं है, तो आप रोज़ क्लासेस में रहा करो, क्योंकि हर कॉन्सेप्ट को रोज़ अपने डिस्कस नहीं कर सकते, है ना। कह रहा in the Haryana case it covers companies, societies, trust, partnership firms and individual employers. कह रहा है हरियाणा के केस में, हरियाणा के मामले में, इस बार जो केस चल रहा है हरियाणा में, ये लॉ कवर करता है इन सब चीज़ों को, प्राइवेट कंपनियों को, ट्रस्ट को, पार्टनरशिप फर्म्स को, इंडिविजुअल एम्प्लॉयर को भी, किसी दुकान वाले को भी लॉ कवर करेगा। इट की वर्ब है कवर्स। चलिए, कह रहा the industry may feel aggrieved that the residential requirement may adversely affect the hiring of talent from outside Haryana. Industry जो है हरियाणा की वो फील कर सकती है चोटिल, अग्रीव्ड, दुखी, डिस्टर्ब्ड, और किस चीज़ से भाई कि जो रेसिडेंशियल रिक्वायरमेंट है वो बुरे तरीके से अफेक्ट कर सकती है, प्रभाव छोड़ सकती है टैलेंट की हायरिंग पे हरियाणा स्टेट के बाहर से। तो इंडस्ट्री को अगर बाहर से किसी बंदे बंदी को लाना है तो बड़ी परेशानी होने वाली है उनको हरियाणा के अंदर, क्योंकि अब हरियाणा के बच्चों को उनको लेना उनकी मजबूरी बन चुका है। तो इंडस्ट्री की वो है मे फील, रिक्वायरमेंट की वो है मे अफेक्ट, एडवर्सली मतलब खराब तौर पे, अग्रीव्ड का मतलब होता है दुखी या डिस्टर्ब्ड, किसी चीज़ से परेशान, है ना। कह रहा from an individual point of view the law may, may impinge on the freedom of movement, the right to reside and settle in any part of the country and the right to carry on any occupation. कह रहा है एक इंडिविजुअल के पॉइंट ऑफ व्यू से, किसी आदमी की जो है नज़रिए से अगर देखो, ये लॉ जो है इम्पिंज ऑन कर सकता है, ये लॉ जो है हो सकता है वायलेट करे, बुरा असर छोड़े उस आज़ादी पे, फ्रीडम पे जो है मूवमेंट की, कहीं भी घूमने की, उस राइट पे जो है रिसाइड और सेटल करने का, जो रहने का और बस जाने का एनी पार्ट ऑफ कंट्री में, देश के किसी भी हिस्से में, और उस राइट का जो कैरी ऑन करने का है, जो आगे बढ़ाए रखने का, कैरी ऑन करना मतलब किसी चीज़ को कंटिन्यू करने का है, और किसी भी ऑक्यूपेशन को, किसी भी रोजगार को।
तो ये लॉ से अगर आप देखो तो किसी भी इंडिविजुअल की ये सारी फ्रीडम्स जो हैं वॉयलेट हो रही हैं। अब आप हरियाणा में बस नहीं सकते, हरियाणा में आपकी नौकरी है वो चली जाएगी अब, क्योंकि किसी हरियाणवी को नौकरी दे दी जाएगी, है ना। हरियाणा में आप रह भी नहीं सकते क्योंकि अब आपके पास नौकरी नहीं है। ये सारी फ्रीडम्स इस लॉ से आपके हिसाब से जो है आपकी छिन जाएंगी। लॉ की वर्ब है मे इम्पिंज ऑन या अपॉन, ये आप जानते हैं, इम्पिंज ऑन या अपॉन फ्रेजल वर्ब है किसी चीज़ को वायलेट करना, हर्ट करना। Right to carry, right to reside, right to settle, ये राइट के बाद टू लगा के बताएं जिस भी चीज़ का राइट आपको मिला हुआ है। पॉइंट ऑफ व्यू को आप इसके लिए एक अच्छा सिनोनिम है हमारे पास पर्सपेक्टिव, ठीक है, पर्सपेक्टिव, पॉइंट ऑफ व्यू यानी नजरिया, यानी कि पर्सपेक्टिव। चलो याद रख लेना इसको। आगे बढ़े। फिर of course the act provides for exemption to any employer if an adequate number of local candidates are not available in terms of skill, qualification and proficiency. कह रहा है ऑफ कोर्स ऑब्वियसली ये जो एक्ट है ये प्रोवाइड फॉर करता है, ये इंतजाम करता है। प्रोवाइड फॉर करना मतलब किसी चीज़ के लिए अरेंज करना। इस एक्ट में अरेंजमेंट है, इंतजाम है एग्जम्पशन का, छूट का, किसी भी एम्प्लॉयर के लिए, किसी भी एम्प्लॉयर आप जानते हैं एम्प्लॉयर के लिए अगर adequate number of local candidates नहीं अवेलेबल हैं, अगर पर्याप्त मात्रा में लोकल कैंडिडेट्स हरियाणा के लड़के लड़कियां अवेलेबल नहीं हैं इन सारी टर्म्स में, या तो स्किल्स की टर्म्स में, या क्वालिफिकेशन, या क्राफ्ट एंड गाइल यानी कि प्रोफिशिएंसी या एक्सपर्टीज़ की जो है टर्म्स में। अगर हरियाणा में कोई लड़का लड़की ऐसा नहीं है कि एम्प्लॉयर को जो लगे कि मेरी जॉब के लिए वो फिट है, तो यहाँ पे वो क्लोज भी है कि वो किसी दिल्ली या किसी यूपी या किसी राजस्थान के लड़के लड़की को हायर कर सकता है। एक्ट की वर्ब है प्रोवाइड्स फॉर, एडिक्वेट नंबर की वर्ब है are, a number, a large number, an adequate number, इन सब की वर्ब हमेशा प्लूरल होती है। और द नंबर, द नंबर उसकी वर्ब हमेशा सिंगुलर होती है, याद है ना, the number plus singular verb, a number plus में प्लूरल वर्ब। चलिए, प्रोफिशिएंसी आपकी एक्सपर्टीज, किसी काम को करने का आपका तरीका। कर and there and there is a sunset clause, the act will cease to operate in ten years. और कह रहा है फिर वहाँ पे एक सनसेट क्लोज भी है। सनसेट क्लोज क्या होता है? किसी भी कानून के खत्म होने की एक्सपायरी की अगर डेट दी, दे दी जाए तो उस कानून में सनसेट क्लोज लग गया। कब इस कानून का सनसेट हो जाएगा, कब ये कानून अपने आप ही खत्म हो जाएगा। तो कह रहे हैं इसमें सनसेट क्लोज भी है, एक्ट जो है बंद हो जाएगा ऑपरेट करना, सीज टू ऑपरेट हो जाएगा दस ईयर्स में, दस सालों के अंदर इस एक्ट को आपको परमानेंटली बंद करना है। सनसेट क्लोज की वर्ब है इज, एक्ट की वर्ब है विल सीज, सीज का मतलब होता है स्टॉप कर जाना, सीज टू ऑपरेट का मतलब है ऑपरेट करना बंद कर देना। कह रहा beyond the question of legality what is flagged by such developments is the state of economy, specially the labour economy. कह रहे सब चीज़ों के पार, बियॉन्ड, बियॉन्ड का मतलब होता है पार, और किसके, उस सवाल के क्वेश्चन के जो है लीगैलिटी का, वैधानिकता का, कितना ये लॉ लीगल है, कितना ये इलीगल है। कह रहे इस क्वेश्चन के पार भी जो चीज़ फ्लैग होती है ना, जिस चीज़ को फ्लैग किया जाता है, जो चीज़ नोटिस में लाई जाती है ऐसी डेवलपमेंट्स के द्वारा, ऐसे घटनाक्रमों के द्वारा, कह रहा वो चीज़ है, वो स्टेट, वो अवस्था, सिचुएशन जो है हमारी इकॉनमी की, और ख़ास करके लेबर इकॉनमी की, मजदूर वर्ग की।
तो कह रहा लीगैलिटी विगैलिटी तो ठीक है, सुप्रीम कोर्ट देख ही लेगा, पर इन डेवलपमेंट से हमें यह पता लगा कि भारत में इकॉनमी के अंदर लेबर क्लास की हालत बहुत बुरी है। इसी वजह से एक स्टेट जो है वो लेबर क्लास के लिए अलग से लॉ लेकर के आ रही है कि आपको हम यहीं पे नौकरी देंगे, किसी बाहर वाले को आपकी नौकरी नहीं खाने देंगे। आया समझ में? व्हाट की वर्ब है इज फ्लैग्ड, व्हाट से बनने वाला क्लोज है नाउन क्लोज, इसकी वर्ब है इज। नाउन क्लोजेज हमेशा सिंगुलर वर्ब को लेते हैं। What is flagged by such developments is, इस पूरे की वर्ब होगी इज, ठीक है। चलिए, स्टेट का मतलब यहाँ पे राज्य नहीं है, स्टेट का मतलब है अवस्था, यानी कि किसी चीज़ की सिचुएशन। कह रहा है rapid urbanization and the agrarian situation are behind large scale migration in search of employment. कह रहा है तेजी से होता हुआ अर्बनाइजेशन, बहुत तेजी से बड़े होते हुए शहर, शहरीकरण और हमारी अग्रेरियन सिचुएशन जो है, एग्रीकल्चरल डिपेंडेंस जो है, एग्रीकल्चरल जो अवस्था जो है, ये दोनों चीज़ें बिहाइंड है बहुत लंबे स्केल के, बहुत बड़े स्केल के माइग्रेशन के, प्रवासी के पीछे जो सर्च में आते हैं एम्प्लॉयमेंट की। अगर आप यहाँ पे एग्रेरियन इकोनॉमी को उस पर डिपेंडेंस बंद कर दो, अर्बनाइजेशन को कम कर दो, तो अपने आप ही लोग गांव छोड़ के हरियाणा की तरफ नहीं आएंगे, हरियाणा वाले लोगों की नौकरी नहीं खाएंगे। तो कहने का मतलब है इन दोनों के पीछे यही रीजन है इस पूरे माइग्रेशन की प्रॉब्लम के पीछे। अर्बनाइजेशन और सिचुएशन की वर्ब है आर, ठीक है। एग्रेरियन मतलब एग्रीकल्चर, रैपिड मतलब तेजी से, माइग्रेट करना मतलब एक जगह से दूसरी जगह जाके बस जाना। कह रहा the real issue to address is the widespread disparities between urban and rural areas, between advance states and backward ones. कह रहे जो रियल इशू जो है वो एड्रेस किया जाए, एड्रेस करने वाला इज वो है बहुत ही लंबे स्केल पे वाइड स्प्रेड जो है, हर तरफ फैला हुआ जो डिस्पैरिटी है, जो इनइक्वालिटी है, और किन किन के बीच, शहरी और गांवों वाले भारत के बीच, अर्बन और रूरल एरियाज के बीच में, और एडवांस्ड और बैकवर्ड स्टेट्स के बीच में, आगे बढ़ी हुई और पिछड़ी हुई स्टेट्स के बीच में। ये डिफरेंस को आप पूरा कर दो, हरियाणा जैसे अजीबो गरीब लॉज को आपको लाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। सेंट्रल गवर्नमेंट से इसकी ये एडवाइस है। इशू की वर्ब is wide spread, ubiquitous, universal, everywhere, है ना, परवेसिव, सब इसके सिनोनिम है। जो चीज़ हर जगह हो वाइड स्प्रेड होती है। बिटवीन के साथ में एंड, फ्रॉम के साथ में टू, ऑलरेडी आप जानते हो। डिस्पैरिटी, इनइक्वालिटी, असमानता कहलाती है। सिंपल आर्टिकल, बहुत लर्निंग लेसन्स थे, लेकिन मेरे ख्याल से अब सिंपल लगने लगा होगा अगर पूरी वीडियो तक आप साथ में टिके हो और ठीक से मन लगा के अपनी पढ़ाई पे आप दे रहे हो अपना डेडिकेशन। पांच क्वेश्चंस हैं, लास्ट वाले मैं आपको करवा देता हूँ, या खुद ही कर लोगे, रेमेडी बताई दोगे आप। सभी क्योर्स की रेमेडी क्या होती है? नॉस्ट्रम होती है, पेनिशिया होती है, कैथोलिकॉन होती है, या मोर देन वन ऑप्शन है, है ना, वन वर्ड है, आप जानते हो ऑलरेडी, अपना आंसर यहाँ से निकाल लो। फर्स्ट कमेंट में इसी वीडियो के नीचे आंसर्स रखे हैं, वहाँ से अपने आंसर से मेरा मैच कर लिया करो, है ना। इसमें दो एरर्स निकालनी है आपको, हिंट डाल देते हैं आपको, बिटवीन कंजंक्शन कोरिलेटिव को कैसे यूज़ किया है वो आप चेक करेंगे, और साथ में आ, अनटिल नाम की कंजंक्शन कैसे यूज हुई है इसको भी आपको ठीक से देखना है। तो बिटवीन और अनटिल इन दोनों के इस्तेमाल के ऊपर दो एरर्स आपको मिलेंगी। अब देख लेते हैं कॉम्प्रिहेंशन के क्वेश्चंस। अगर ठीक से पढ़ा है तो दिक्कत नहीं आएगी। इनमें से कौन सी स्टेट ने रिजर्वेशन का लॉ इंट्रोड्यूस नहीं किया है प्राइवेट सेक्टर में? आर्टिकल पूरा पढ़ चुके हो, जानते हो, नहीं जानते हो तो दिखा देता हूँ मैं। देखो हरियाणा ने तो किया ही है, इसीलिए पंजाब और हरियाणा की हाई कोर्ट को बोला गया है कि आप इसकी लीगैलिटी को चेक करो। लेकिन ऐसे लॉज को आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और झारखंड भी इंट्रोड्यूस कर चुके हैं, है ना। तो आंसर में क्या आएगा सर आपके? हरियाणा में हो चुका है, आंध्र प्रदेश में हो चुका है, झारखंड में हो चुका है, बचा है आपका आंसर पंजाब। यहाँ पे पंजाब और हरियाणा देख करके ये मत सोच लेना कि पंजाब में भी हो गए ये लॉ। पंजाब और हरियाणा की हाई कोर्ट एक है। अगर हाई कोर्ट एक है तो पंजाब का नाम बीच में पड़ जाने का मतलब ये नहीं है ये लॉ पंजाब में भी लगा हुआ है। साफ साफ ये लिखता है कि in private jobs of the Haryana law, है ना, हरियाणा लॉ की आपको करनी है, है ना, इन्वेस्टिगेशन। तो हरियाणा आंसर नहीं हो सकता, झारखंड आंध्र प्रदेश नहीं हो सकते, पंजाब आपका आंसर है। पंजाब में लॉ अभी तक नहीं लगा है। थोड़ा ध्यान दोगे तो कॉम्प्रिहेंशन के क्वेश्चन आसान होते हैं। फिर आपसे पूछ रहा है इनमें से कौन सा वायलेशन पोज नहीं करता है चैलेंज को डोमिसाइल बेस्ड रिजर्वेशन के लिए जो एम्प्लॉयमेंट के लिए मिलता है प्राइवेट सेक्टर में। तो कौन सा अधिकार हमारा ब्रीच नहीं होता है प्राइवेट सेक्टर की जॉब में आरक्षण लगने के बाद भी? Right to settle in any part of of India, right to discrimination against domicile, right to undertake any occupation और राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज। ध्यान से देखो तो तीनों के तीनों राइट्स ही इस आर्टिकल में आपको बताए गए हैं जो वायलेट हो रहे हैं। हरियाणा में नौकरी के ऊपर आरक्षण मिलने लगा तो राजस्थान वाला वाला या यूपी वाला हरियाणा में ऑक्यूपेशन नहीं कर पाएगा, है ना, उसका राइट वायलेट हो गया। वो वहाँ पे डोमिसाइल की वजह से डिस्क्रिमिनेशन भी फेस फेस करेगा, भेदभाव भी उसको मिलेगा, ये राइट भी उसका वायलेट हो गया। और वहाँ पे वो सेटल भी नहीं हो पाएगा क्योंकि उसके पास नौकरी नहीं है, तो ये राइट भी उसका वायलेट हो रहा है। ये तीनों राइट वायलेट हो रहे हैं, लेकिन चौथा वाला राइट है, इसको बोलते हैं संवैधानिक उपचारों का जो अधिकार, राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज, है ना, ये अलग राइट है। अगर आपने पॉलिटी पढ़ी है तो आप जानते हो इसका इससे कोई भी कनेक्शन तीनों से नहीं है। चलिए यही रैपअप करेंगे सेशन को। आउट ऑफ फाइव आपको कितने मार्क्स मिले मेरे आंसर से अपना चेक करके जरूर से बताना। लिख सको तो इसकी समरी लिखो, दो से तीन सेंटेंसेस में लिखने से आपकी राइटिंग्स अच्छी बनती है। कोई भी क्वेरी हो रिलेटिंग टू कोर्सेज, किसी भी कोर्स के बारे में, ऐप के बारे में आपका सवाल हो, ये नंबर है व्हाट्सअप, इस पर आप जो अपना मैसेज करें आपको रिप्लाई मिल जाएगा। मुलाकात होगी कल किसी खास वीडियो में। Until then signing out.